नमस्कार दोस्तो एक्जांग सार्ती यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्वाडिटेटिक एक्वेशन जो कि आपके बैंक एक्वेशन है आई बीपी एस पियो कलरक है इसके अलावा एससी के एक्वेशन हैं सीजील काम पर कुछ रूल्स है जो कि मेमराइज करने है और बहुत आसानी से एक बार आप जब इनको समझ लेंगे तो आपको याद रहेगी यह चीजे पहला जो रूल आपको हम बता रहे हैं कि जो एक्वेशन होती है क्वाडिटिक एक्वेशन एक्स इसक्वेशन प्लस बी एक् पर ये दोनों जगे जो प्लस है इनकी इस्तिती चेंज हो जाती है पहले इस्तान पर प्लस दूसरे पर माइनस हो जाएगा या दोनों जगे माइनस आपको मिल जाएगा इस तरीके से आपको ये क्वाडिटिक एक्वेशन मिलने वाली है तो आपको जो चीज ध्यान रखनी है कि जो plus का sign है इसको हम ताकतवर मानते हैं और जो minus का sign है इसे हम कमजोर मानते हैं अब plus को ताकतवर और minus को कमजोर क्यों कहा है यह हम आपको समझाएंगे quadratic equations को solve करने के लिए पहले आपको 2 solutions निकालने पड़ते हैं क्योंकि quadratic equation है square है तो 2 solution होंगे अगर cubic equation है यानि x cube है तो 3 solution होंगे और अगर केवल x की format में कोई equation है तो वहाँ पर केवल एक solution होता है यह आपको ध्यान होना चाहिए तो quadratic equation की case में आपको 2 solution आप निकालेंगे मान लेते हैं कि s1 और s2 आप 2 solution निकालते हैं solution कैसे निकालते हैं वो भी हम आपको बताएंगे करते हैं हमारे school exams में यानि school के जो syllabus में हम जब करते हैं तब हम लंबी process यूज करते हैं यहां पर हम short trick आपको बताएंगे जिसे कि आप within 10 seconds answer निकाल सकते हैं तो s1 और s2 की आप जब जो sign है वो निकालेंगे उसके लिए आपको क्या करना है कि यह जो equation में sign धिये हुए हैं जैसे कि इस equation में plus और प्लस का sign है तो s1 जो की संख्यातमकमान में बड़ा होता है यानि यहां पर हमें बड़ी संख्या लेनी है यहां पर हमें छोटी संक्या लेनी है जो भी हमारी हाल निकलेंगे solution निकलेंगे उनमें बड़ी वाली S1 होगी और छोटे वाला S2 होगा अब S1 का साइन कहां से आएगा यह जो पहला साइन है इसका उल्टा करके हमें लिखना है यानि यहां पर पलस है तो यहां पर माइनस है तो यहां पर प्लस तो H1 का साइन तो इस तरीके से हमने निकाल लिया अब S2 का साइन हम किस तरीके से निकालेंगे इसके लिए हम यहां पर जो साइन है उसके अकोर्डिंग इसका साइन निकालेंगे और वो साइन किस तरीके से हम निकालेंगे इसके लिए आपको ये ताकतवर और कमजोर वाला concept समझना होगा ये वाला जो sign है ये इस sign की ओर देखेगा कि यहां पर कौन सा sign है यहां पर है plus का sign तो हमेशा ध्यां रखना कि ताकतवर के सामने सब बदल जाते हैं और जो कमजोर होता है यानि माइनस होता है उसके सामने कोई नहीं बदलता तो इसी concept को हम यहां पर अपलाई करेंगे यहां पर पलस का साइन है इसका मतलब यह ताकतवर है तो इसको देख करके यह जो यहां का साइन है वो बदल जाएगा और बदल करके यहां आ जाएगा यानि पलस जो है वो माइनस में बदल करके यहां आ जाएगा तो S2 का साइन आ जाएगा माइनस तो यहां पर concept यही द्यान लखना है कि ताकतवर को देखकर सब बदल जाते हैं लेकिन कमज़ोर को देखकर कोई नहीं बदलता अब जो यह equation है quadratic equation आपको दूसरी जो format है जिसकी वो इस तरह होगी यहां पर पलस होगा यहां पर माइनस होगा इस इस्तिती में फिर आप दो solution निकालेंगे S1 और S2 जहां पर S1 जो है वो S2 से बड़ा होगा तो बड़ी वाली संक्या हमेशा इस side लिखनी है और चोटी वाली संक्या हमेशा इस side लिखनी है तो S1 का जो sign है वो इसका उल्टा आजाएगा डायरेक्ट और S2 का जो sign है वो इसके according आएगा यह देखेगा इसकी और यहां पर plus है फिट से यानि ताकतवर को देखकर कि यह बदल जाएगा और यहां पर minus की जगए minus बदल कर plus में आजाएगा तो S2 का sign आजाएगा plus में इसी तरीके से जो तीसरी format है इस equation की जिसमें दोनों जगए minus होगा तो यहां पर फिर दो solution हम निकलते हैं S1 और S2 S2 का sign तो direct यहां के sign का उल्टा जाएगा यानि यहां पर अगर minus है तो यहां पर plus आजाएगा अब S2 का sign जो है वो किस तरीके से आएगा इसके according आएगा और यह देखेगा इस ओर इधर देखेगा तो यहां पर है minus यानि कमज़ोर तो कमज़ोर को देख करके कोई नहीं बदलता तो यह AZT यानि minus का sign है तो minus का sign ही S2 का sign हो जाएगा तो इस concept को आपको द्यार रखना है वीडियो को आप बार बार देखें अगर आपको यह concept समझ में नहीं आया है तो फिर से जो चोथी form है जिसमें यहां पर minus और यहां पर plus देखने को मिलेगा तो दो solution निकालेंगे S1 और S2 S2 का sign S1 का sign तो आजाएगा इसके according उल्टा करके यहां पर minus है तो यहां पर क्या आजाएगा plus इसी तरीके से जो S2 का sign है वो आएगा इसके according और यहां पर देखिए plus का sign है और यह देखेगा इसकी और यहां पर है minus का sign यानि कमज़ूर को दे सब्सक्राइगा नहीं सीधा आजाएगा यहां पर S2 पे तो यानि पलस का sign पलस ही रहेगा तो यह होगी sign की पढ़नाली किस तरीके से हम चेंज करते हैं अब क्योश्चन कि किस तरीके से आता है कि आपको दो equations दी होए होगी और उनमें एक X के format में होगी एक Y के format में होगी और आपको option दी होंगे कि X बड़ा है Y से X चोटा है Y से या X की जो value है वो Y के greater than equal to है less than equal to है या equal है या फिर cannot be determined तो यह सारी इस्ततियां हम देखेंगे किस तरीके से यह question आप देखिए इसमें equation number 1 और equation number 2 दे रखी है तो यहां पर हम देखेंगे पहली equation यहां दोनों जोग प्लस का sign है इसके solution निकालेंगे हम अब solution किस तरीके से निकालते हैं जैसे कि हम जो नीचे की कक्षाओं में हम पढ़ते आए हैं कि इसके जो हल निकालने के लिए हम गुणन खड़ करते हैं बीच वाली संख्या का तो इसको दो एसी संख्या में बाढ़ते हैं जिसको जोड जोडने पर ये बीच वाली संख्या आजाए और गुणा करने पर इन दो का गुणा आजाए यानि कि देखें इन दो का गुणा करते हैं ए और सी का तो आता है हमारे पास छे यानि पहले जो ट्रम है और जो लाज ट्रम है उसका गुणा करते हैं तो आता है छे तो इस साथ 7 को हम अईसे टुकड़ों में बाटपना है जिस्से की गुना करणे पर 6 आज़े जोड़ने पर 7 आज़े तो 7 को हम 6 और 1 दो टुकड़ों में बाटते हैं इन दोनों को हम जब जोड़ते हैं तो हमारे पास क्या आजाता है? 7 आ जाता है और गुणा करने पर 6 आ जाता है तो ये इसके गुणन करना होंगे तो हमारे solution क्या होंगे 6 और 1 हमने यहाँ पर लिख लिया 6 और 1 अब ये upon में 3 कहां से आया ये 3 इसलिए आया क्योंकि हम हमेशा जो square की ट्रम है इसका जो गुणज है इसको एक रखेंगे हमेशा इसको एका ही रखना है हमेशा यहाँ पर गुणांक में एक ही रहना चाहिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं इस 3 का divide करते हैं पूरी इस equation में लेकिन हमने चुन की direct solution निकाले हैं तो हम क्या करेंगे direct solution में ही divide कर देंगे तो ये एक short trick हो गई तो हमारे solution दो 6 और 1 है उसमें ह ये sign कहां से आएए ये sign कहां से आएए?", यहाँ पर हम देखेंगे s1 का sign इसका उल्टा आ जाएगा जो कि हमने पहली देख़ा था इसका उल्टा sign आ जाएगा यहाँ पर यहनी plus है तो माईस जाएगा और यहाँ वाला sign आएगा इस के according तो यहाँ पर कौन चाहीन का sign है+, यह देखेगा इसकी और यहां पर क्या है पहले से पलस का साइन है यानि कि यह जो है ताकतवर को देख के बदल जाएगा बदल जाएगा यानि पलस है तो यहां पर आजाएगा माइनस का साइन तो कुल मिला के आपने समझा होगा कि यह यहां देखेगा यहां पर पलस का साइन है जो की ताकतवर है तो इसको देख करके यहां का sign change होके यहां आजाएगा यहां पर plus है तो यहां पर क्या आजाएगा minus तो इस तरीके से हमने इसके solution निकाली है पहली equation के और इनको आगे solve भी कर सकते हैं minus 2 यहां आजाएगा minus 2 और यहां आजाएगा आपका minus का minus का point 33 तो यह आपको द्यार रगना है next जो इसमे equation दी हुई थी y वाली y square plus 5 y plus 6 बराबर 0 तो इसमें भी क्या करेंगे दो solution निकालेंगे तो इसके solution इस तरीके से करने है 6 और 1 का गुणा हुआ 6 पांच को इसे 2 पुकड़ों में बांटना है कि गुणा करने पे 6 आजाए और जोडने पे 5 आजाए तो 3 और 2 इसी संख्या है तो 3 और 2 में बांट देंगे 5 को और इनके आगे हमें कोई चिन नहीं देखना है अभी तो 3 और 2 में हम बांट सकते हैं तो 3 को 2 से गुणा किया तो 6 आगया हमारे पास और जोडने पे 5 आगया अब क्या करना है कि बात करते हैं साइन की तो यहां वाला साइन सिधा उल्टा होके आजाएगा पलस है तो माइनस आजाएगा और यहां वाला साइन इसके अकोडिंग आएगा यह देखेगा इसकी और यहां पर है पलस यानि ताकतवर यानि की यह वाला जो साइन है यह बदल करके यहां आजाएगा माइनस की फोर में क्योंकि यहां पर पलस है तो यहां पर क्या आएगा माइनस साइन अब क्या है हमारे पास दोनों एक्वेशन के solution आ गए x की ये value आ गई y की ये value आ गई अब हमको तुलना करनी है इन दोनों values में तुलना किस तरीके से करेंगे कि पहले हम minus 2 को y की values से तुलना करेंगे तो minus 2 minus 3 से बड़ा है प्योंकि minus में जो संक्या छोटी दिखती है वो बड़ी होती है तो minus 2 वाला साइन आ गया तो यहां पर थोड़ा फिर से समझिए minus 2 minus 3 से बड़ा है तो greater दिखना अम का साइन आ गया अब minus 2 को हमने minus is y के minus 2 से तुलना किया जो की बराबर है तो हमेरे पास बराबर का साइन भी आ गया अब X की जो दूसरी value है यानि की 0.33 minus के 0.33 उसकी तुलना करेंगे Y के जो मान है उनसे तो Y की value है minus 3 और इनमें से जो बड़ा है तो X फिर से बड़ा वाला हमारे पास आ गया X का मान यहां पे भी क्या है बड़ा है दूसरी value से हम तुलना करेंगे 0.33 की तो minus 2 से भी minus 0.33 बड़ा है तो फिर से बड़ा का sign आया है तो कुल मिला कि हमारे पास बड़ा और greater than or equal to का sign आया है तो हमारा final answer क्या होगा X is greater than equal to Y आगे और देखेंगे जाहां पे आपके और ज्यादा concept क्लियर होगा question number second देखते हैं इसमें हमें एक equation ये दे रखिए एक ये दे रखिए दोनों के solution निकालेंगे तीन और चार इन दोनों को गुणा किया बारा आया अब इस चार के हमें ऐसे टुकडे करने हैं कि गुणा करने पे बारा आ जाए यानि इन दोनों संक्याओं का गुणन जो है वो आना चाहिए और जोडने पे ये चार आ जाए तो एसी दो संक्याओं हो सकती है छे और दो यानि छे को दो से multiply करें तो बारा आ जाता है छे से दो गटाएं तो चार आ जाता है तो ये दो हमें solution मिल गए छे और दो अब चुंकि यापर square की term के साथ गुणा में 3 है तो इसको हमें 1 का ही बनाना है यानि एक होना चाहिए गुणा में x square के तो हम 3 का divide कर देंगे दोनों solution में यानि 6 में भी और 2 में भी अब बात करते है sign की तो यहाँ पर sign आएगा इसके according यानि यहाँ पर plus है तो यहाँ पर minus यहाँ पर minus है तो यहाँ पर plus तो जो पहला solution है इसका जो sign है वो इसके उल्टा आएगा तो यहाँ पर minus दिया हुआ है equation में तो solution में आएगा plus अब इसके sign की बात करें तो यह आएगा इसके according अब इसके according आएगा तो यहाँ पर यहां पर minus है तो यहां पर भी minus की form में आ जाएगा तो दोनों के solution हमें मिले इसको हमने आगे further solve किया तो 6 में 3 का divide किया 2Y और 2 में 3 का divide किया तो minus का 0.66 आया अब इसी तरह के से दूसरी equation को देखिए 2Y square minus 9Y plus 10 दो solution आएंगे यहां पर 2 को हमने 10 से गुणा किया यहां पर थोड़ा समझने कोशिश करें किस तरीके से आते है solution पहली ट्रम को और आखरी ट्रम को तीसरी ट्रम को हमने गुणा किया 2 और 10 को गुणा किया 20 आया अब इस बीच वाली ट्रम के ऐसे टुकडे करने हैं कि गुणा करने पर 20 आजाए और जोडने पर 9 आजाए तो 5 और 4 में हम 2 टुकडे कर सकते हैं 5 और 4 को जोडने पर 9 आजाता है और गुणा करने पर 20 आजाता है तो 5 और 4 हमारे गुणा करने पर 20 आजाता है तो 5 और 4 हमने लिख लिए अब इनके sign की बात करें तो यहाँ वाला जो sign है पहले उननखन का sign है वो इसका उल्टा करके आजाता है इस वाले sign का तो यहाँ पर minus दिया है तो यहाँ पर क्या आएगा पलस अब इस दूसरे वाले की sign की बात करें तो यहाँ आता है इसके according sliding यहां पर देखिए plus का sign है और ये देखेगा इसकी और यहां पर इसको दिखाई देगा minus का sign जो की है एक कमझोर कमझोर को देखिए बदलेगा नहीं बदलेगा नहीं तो यहां पर ci from में ही आ जाएगा तो यह plus minus कैसे आया वो आप समझ गए होंगे do वो भी आप समझ गए होंगे, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि यहां पर बड़ा वाला गुननकड रखना है, और यहां पर छोटा वाला गुननकड रखना है, यानि जो solution आप निकालते हो, उसमें बड़ा वाला solution इधर, छोटा वाला जो संक्य है, वो इधर आने चाहिए, अब इसको आगे solve करें, तो y के 2 मान आगे, 2.5 और 2, अब अक्स के दोनों जो values हैं, y के दोनों values को आप compare कर सकते हैं, पहले अक्स की एक value को उठाएंगे, और उसको y की दोनों values से compare करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि 2 जो है, ये y के दोनों मानों से क्या है, या तो 10 से जोटा है, और 2 के बराबर है, यानि हमें छोटे का और बराबर का sign मिल गया, अब इस value को हम दोनों value से तुलना करेंगे, तो minus का 0.66, ये minus में है, और ये दोनों value पलस में है, तो हमें पता चल गया, डायरेक्टी की ये वाली value हमेसा छोटी है, तो फिर से हमारे पास क्या आ जाए, कि हमें less than भी मिले और greater than भी मिले, दोनों ही condition मिलने पर हमें क्या answer देना है, लाश्ट वाला जो answer होगा, option होगा, cannot be determined, c and d, वो लगेगा, इस चीज़ का ध्यार रखना है, आगे बहुत सारे हम questions करेंगे, तो आपको और clear होगा, आने वाले videos में हम हर तरह के advanced level के questions करन वाले हैं, अब यह question देखिए, इसमें क्या दिया है, x square की एक equation दिए है, एक y में दिए हुई है, अब यहाँ पर इसके solution निकालेंगे, तो यहाँ पर गुणा करने पर आना चाहिए, इन दोनों को गुणा 6, और जोडने पर घटाने पर आना चाहिए, एक, तो तीन और दो इसे गुणनकंड है, जिनको जोडने पर गटाने पर आ सकता है, एक और गुणा करने पर आ सकता है, छे, तो हमारे पास जो गुणनकंड यहाँ पर फेक्टर निकल के आए हैं, वो तीन और दो है, अब इसका जो sign है, वो आएगा इसके according, यानि उल्टा करके minus का, plus का minus हो ज जब यह plus की sign की ओर देखेगा, तो इसका मतलब यह है, कि यह ताकतवर है, तो इसको देखकर कि यह change हो करके यहाँ आ जाएगा, यानि यहाँ पर minus का sign है, तो यहाँ पर plus का sign आ जाएगा, तो यह हमारे पास x की दो values आ गए, इसी तरीके से दूसरी equation देखिए, इसमें हम solution निकालेंगे, चार, तीरी, बारा, चार और तीन को गुणा किया, यानि बारा, तो बीच वाली जो ट्रम है, यानि तेरा, इसके ऐसे गुणनखंड करने, ऐसे फेक्टर करने हैं, कि गुणा करने पर बारा आ जाए, और जोडने गटाने पर तेरा आ जाए, तो ऐसे दो आई स्कुएर की ट्रम में, साथ में, चार मल्टिपलाई में है, तो इसको इकाई करना है, इकाई करने के लिए हम सोल्यूशन में क्या करेंगे, चार का डिवाइड कर देंगे, दोनों सोल्यूशन में, हमेसा ध्यार रखना है, बड़ा वाला सोल्यूशन इधर, छोटा वा माइनस का यहां पर sign है plus यह देखेगा इस ओर यहां पर plus का sign है तो टाकत और है टाकत और को देखके बदल जाएगा पलस की जगे माइनस ये वाला पलस वाला माइनस में बदल के यहां पर आ जायेगा यानि कुल मिला कि हमारे पास solution आ गए जिसको solve करने फर minus 3 और minus का 2.5 आ गया अब x की ये value और y की ये value दोनों को compare करें compare करने पर हम देखते हैं minus 3 को हम compare करेंगे इसकी दोनों value शे तो minus 3 के पहले तो आता है बराबर का sign फिर minus 3 x के minus 3 को compare करेंगे y के minus का point 25 तो ये क्या है x की value क्या है वाई से छोटी क्योंकि माइनस में जो बड़ी दिखती है वो छोटी होती है तो माइनस का 0.25 से माइनस 3 क्या है छोटा तो हमारे पास 2 साइन आ गए अब जो एक्स का दूसरी वेल्यू है यानि पलस टू इसकी तूलना करेंगे वाई के दो वेल्यू से माइनस 3 से बड़ा है तो यहां पर हमारे पास बड़ा साइन यह भी आगया इकोई स्थिति आ जाये कि यह की से संबव है कि और बड़ा भी में इस्तापित नहीं किया जा सकता तो यह है वाज़िक एक्वेशन के पूरे इक्वेशन कर सकते हैं जो आपको देखने को मिलेंगे IBPS में, bank exams में तो आगे आने वाले वीडियो में हम और questions देखेंगे तोड़े advance level के अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे like करें, share करें हमारे channel को subscribe करें धन्यवाद